नमस्कार दोस्तों, हमारा देश भारत सदियों से ही महापुरुषों की जन्मभूमि और कर्म भूमि रही है। इस पावन धरती पर बहुत से ऐसे मनुष्य पैदा हुए हैं जिन्होंने अपने चिंतन व दर्शन से न केवल भारत बल्कि पूरी दुनिया को गौरवान्वित किया है। ऐसे ही एक व्यक्ति थे जिन्हें पूरी दुनिया अनुसरण करती थी। बहुत महान लोगों ने इनसे प्रेरणा ली है, जिनमें से सुभाष चंद्र बोस, लाल बहादुर शास्त्री, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, महात्मा गांधी और महान वैज्ञानिक निकोला टेस्ला शामिल हैं। ऐसे नामों की बहुत लंबी कतार है जिनमें से हर किसी ने इनसे प्रेरणा ली है। यही वह पहले इंसान थे जिन्होंने हमारे वेदों की ताकत, हमारे उपनिषदों की ताकत को पूरी दुनिया में फैला दिया था। पूरी दुनिया को इन्होंने अपने आगे नतमस्तक होने के लिए मजबूर कर दिया था। हिंदुत्व की ताकत को बताते हुए पूरी दुनिया को एहसास करवा दिया था कि हिंदुस्तान ही पूरे विश्व का जगत गुरु है। यह थे हमारे परम पूज्य स्वामी विवेकानंद जी। स्वामी विवेकानंद जी का जन्म बारह जनवरी सन अठारह सौ तिरसठ में मकर संक्रांति के दिन हुआ था। इनका जन्म कोलकाता शहर के एक हिंदू बंगाली परिवार में हुआ था। यह नौ भाई बहनों में से एक थे। इनके पिता विश्वनाथ दत्त उस समय के एक सफल व नामी एडवोकेट थे। इसके साथ वह अंग्रेजी और फारसी के अच्छे जानकार भी थे। इन्हें सभी सुख सुविधाएं अच्छी लगती थी। स्वामी विवेकानंद जी का रियल नेम नरेंद्र नाथ दत्त था और ऐसा भी माना जाता है कि बचपन में इनकी माता भुवनेश्वरी देवी ने इनका नाम वीरेश्वर रखा था। बाद में इनका नाम बदलकर नरेंद्र नाथ दत्त रखा गया। इन्हें प्यार से नरेन भी पुकारा जाता था। इनकी माता धार्मिक प्रवृत्ति की एक विद्वान महिला थी। उन्हें भगवत गीता और रामायण जैसी धार्मिक ग्रंथों में पारंगत हासिल थी। ऐसे में स्वाभाविक था जहां घर में उन्हें अंग्रेजी भाषा का प्रारंभिक ज्ञान मिला, वहीं उन्हें अपनी माँ से हिंदू धर्म और संस्कृति को करीब से जानने और समझने का मौका मिला। अपनी माँ का नरेंद्र पर इतना गहरा प्रभाव पड़ा, वह घर में ही ईश्वर की भक्ति व ध्यान में खो जाया करते थे। नरेंद्र को बचपन से ही ईश्वर को जानने और उन्हें प्राप्त करने की लालसा थी। नरेंद्र सब बच्चों से अलग थे, इसलिए शायद उन्हें सपने भी अलग आते थे। एक बार उन्हें सपने में एक चमकता हुआ गोला दिखाई दिया जिसमें से बहुत रोशनी निकल रही थी, जिसका रंग लगातार बदलता ही जा रहा था। वह गोला धीरे धीरे और बड़ा होता जा रहा था। एक स्थिति पर आकर वह फूट गया और फिर उससे निकलने वाली सफेद रोशनी उनके ऊपर गिरने लगी। उस रोशनी ने उन्हें पूरी तरह से ढक लिया। छोटी उम्र में ही वह अलग अलग रिलीजन जैसे हिंदू, मुस्लिम और अमीर गरीब में भेदभाव करने के लिए सवाल उठाते थे। बचपन में एक बार उन्होंने अपने पिता से पूछा, पिताजी आपने मेरे लिए क्या किया है? उनके पिता ने उन्हें दर्पण देखने के लिए कहा। उन्होंने कहा, अपने आप को इस दर्पण में देखो, तुम समझ जाओगे कि मैंने तुम्हारे लिए क्या किया है। फिर उन्होंने एक दिन पूछा कि पिताजी मुझे अपनी कैसी छवि दुनिया के सामने रखनी चाहिए? उनके पिता ने कहा, बेटा कभी भी किसी चीज को देखकर सरप्राइज मत होना। यही कारण था कि नरेंद्र ने सीखा कि सबकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, किसी को हर्ट नहीं करना चाहिए। जब वह एक साधु बन गए तब चाहे वह किसी राजा के महल में जाए या फिर किसी गरीब के घर में, वह उनके साथ हमेशा एक जैसा व्यवहार करते थे। उन्हें अमीर गरीब से कोई भी फर्क नहीं पड़ता था। नरेंद्र जब छोटे थे उन्हें एक दिन दो तरह के सपने आए। एक बहुत पढ़ा लिखा आदमी है जिसके पास बहुत पैसा है, सोसाइटी में उसका नाम बहुत ऊंचा है, उसके पास एक बहुत सुंदर घर और उसकी पत्नी और प्यारे प्यारे बच्चे हैं। दूसरी तरफ एक साधु है जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं। उन्हें सिंपल लाइफ बहुत पसंद है, पैसा और दूसरी सुख सुविधाएं देने वाली चीजें इन्हें खुश नहीं करती। उनकी तो बस यही इच्छा थी कि वह भगवान को जाने, उनके और पास चले जाएं। नरेंद्र जानते थे कि वह इनमें से कुछ भी बन सकते हैं। उन्होंने बहुत गहराई से सोचा। उन्हें यह एहसास हुआ कि वह एक साधु की तरह ही जीना चाहते हैं। स्वामी विवेकानंद, अब इनके पास एक ही लक्ष्य था, इन्हें भगवान को देखना था और इन्हें अनुभव करना था कि भगवान से मिलने पर कैसा लगता है। वह चाहते थे कि कोई ऐसा इंसान इन्हें रास्ता दिखाए जिन्होंने खुद भगवान को देखा हो। इसलिए इन्होंने अपनी इस खोज में ब्रह्म समाज को ज्वाइन किया। तब स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण के बारे में सुना, जिनका मन इतना साफ था कि उन्होंने भगवान को महसूस किया था। नरेंद्र जी रामकृष्ण से दक्षिणेश्वर मंदिर में मिले थे। वह नरेंद्र से मिलकर बहुत प्रभावित हुए। नरेंद्र ने उन्हें अपने पूरे मन से भजन सुनाए। रामकृष्ण समझ गए कि ये दूसरे बच्चों से अलग है। रामकृष्ण इस बात से बहुत खुश थे कि उन्हें एक ऐसा स्टूडेंट मिला जिसके साथ वह अपने विचारों को शेयर कर सकते हैं। रामकृष्ण को छोड़कर अब तक किसी भी टीचर ने नहीं कहा था कि उन्होंने भगवान को देखा है। अब नरेंद्र को विश्वास हो गया था कि वह जिसे खोज रहे थे वह मिल गए। नरेंद्र ने एक बार पूछा, मास्टर जी क्या आपने भगवान को देखा है? इस पर रामकृष्ण ने कहा, हाँ मैंने भगवान को देखा है। जैसे मैं तुम्हें देख पा रहा हूँ वैसे ही मैं भगवान को देख सकता हूँ। भगवान को देखा जा सकता है, उनसे बातें भी की जा सकती हैं। लोग अपनी फैमिली, पैसा, प्रॉपर्टी के लिए रोते हैं, लेकिन भगवान की एक झलक देखने की इच्छा किसी में भी नहीं है। कोई उन्हें देखने के लिए आंसू नहीं बहाता। अगर सच में उन्हें कोई देखना चाहता है तो वह उन्हें देख सकता है। यह सुनकर नरेंद्र के मन को बहुत ज्यादा शांति मिली। स्वामी विवेकानंद जी अपना जीवन अपने गुरुदेव श्री रामकृष्ण को समर्पित कर चुके थे। गुरुदेव के शरीर त्याग के दिनों में अपने घर और कुटुंब की नाजुक हालत की चिंता किए बिना, स्वयं के भोजन की चिंता किए बिना वह गुरु सेवा में सतत लगे रहे। गुरुदेव का शरीर अत्यंत रुग्ण हो गया था। स्वामी विवेकानंद बड़े स्वप्नद्रष्टा थे। उन्होंने एक नए समाज की कल्पना की थी, ऐसा समाज जिसमें धर्म या जाति के आधार पर मनुष्य मनुष्य में कोई भेदभाव नहीं रहे। स्वामी विवेकानंद जी वेदांत के विख्यात और एक प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु थे। इन्होंने अमेरिका स्थित शिकागो में सन अठारह सौ तिरानवे में आयोजित विश्व धर्म महासभा में भारत की ओर से sanatan dharma का प्रतिनिधित्व किया था। भारत का वेदांत अमेरिका और यूरोप के हर एक देश में स्वामी विवेकानंद की वक्तृता के कारण ही पहुंचा है। इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, जो आज भी अपना काम कर रहा है। ये रामकृष्ण परमहंस के प्रिय शिष्य थे। इन्हें प्रमुख रूप से उनके भाषण की शुरुआत मेरे अमेरिका भाइयों एवं बहनों के साथ करने के लिए जाना जाता है। इनके संबोधन के इस प्रथम वाक्य ने सबका दिल जीत लिया था। स्वामी विवेकानंद को इकतीस से भी अधिक बीमारियां थी, जिनमें से एक बीमारी थी उनका निद्रा रोग से ग्रसित होना। अपने जीवन के अंतिम दिनों में भी स्वामी विवेकानंद ने अपने शिष्यों के बीच शुक्ल यजुर्वेद की व्याख्या की थी और कहा कि यह समझने के लिए इस विवेकानंद ने अब तक क्या किया है, हमें एक और विवेकानंद चाहिए। उनके शिष्यों के अनुसार जीवन के अंतिम दिन चार जुलाई उन्नीस सौ दो को भी उन्होंने अपना ध्यान करने की दिनचर्या को नहीं बदला और प्रातः दो तीन घंटे तक ध्यान किया और ध्यान अवस्था में ही उन्होंने महासमाधि ले ली थी। उनके निधन की वजह तीसरी बार दिल का दौरा पड़ना था। स्वामी विवेकानंद जी अपनी मृत्यु के समय सिर्फ उनतालीस वर्ष के थे। धन्यवाद दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।